इस वक्त बिताता हुआ निफ्टी बताएं सर क्या व्यू बन रहा है इस वक्त और क्या है अपडेट्स गुड मॉनिंग अनिल जी तो देखिए अब 18,000 हो गया लेकिन भार की मार्केट है थोड़ी वॉलटाइल है लेकिन यहां मैं यह कहूंगा कि इंडिया का आउट पर्फॉर्मेंस तो नंबर से आ रहा है सर मैंने यह नहीं देखा कि डिसमबर के इंफ्लोज इन दे मूचल फंड और इवर बिफोर तो बता रहा है तो रीटेल इंवेस्टर इस बैक बोन अफ दिस मार्केट और यह मार्केट वालटाइल ज़रूर रहेग इस पर कायम हूँ और गोडरेज प्रापटी तीनों पर कायम हूँ बाकियों के टार्गिट अल्मोर्स हुट हो गए जो आपको इंट्राडे दिये थे अब आपके लिए दो बाई एक सेल है क्योंके मार्केट वालटाइल है आज मैं थोड़ा सेफटी पर खेलूंगा सर जी जो न्यू डाइगनोस्टिक बिजनर्स लॉंच किया है उसकी रीच बहुत लंबी है और अब जो डायोटेक्स में इन्वेस्ट करेगा वो आगे जाते हो अगली पांत तस साल में बहुत रीप करेगा 940-42 में लीजिए कीपस टॉप लॉस आइटीन इस एड़िट तो 975-9 लूपिन इस टॉप दूसरा है का मेरा फेवरिट शेयर डीवीज लैब जो API में आउट परफॉर्म कर रहा है और इस क्वार्टर में जो रिजल्ट्स होएंगे वो सबसे अच्छे आएंगे फार्मा में 4515-20 में लीजिए stop loss of 4435 target of 4650 और बेचने में अनिल जी है सेल मेटल्स बहुत वीक है सेल बहुत वीक दख रहा है एक सो सारे छे साथ में बेचिए सारे आट 75 का stop loss है एक सो एक रुपे का टार्गेट तो चलिए ट्रेडिंग के लिहाँ से आप सेल में करें बिक वाली और दो करें खरीदारी ल्यूपिन और डिवीज लेब यहाँ पर खरीदारी करने कर आए सेल बेचिए एक सो छे पचास एक सो साथ के आसपास स्टोप लोस एक सो आट 75 का टार्गेट होगा एक सो एक रुपे का डिवीज करें ने 4515-525 की रेंज में 435 का स्टोप लोस होगा 4650 के टार्गेट के लिए तो दो बाइस से एक सेल यह है आज वसीन साब की तरफ से बहत झाओ का नख przyszे एक साथ करेंगें यह कि आप ऑगा से में यह है नेख थीलएबगा जे शेत विए नेख रजाह करें झाज की तरफ से एक सो मेंoooo